नमस्कार प्रिये विद्यार्थियो योग शास्तर से संबंधित महत्व पूर्ण वस्तु निश्ट प्रशन संग्र भागचार आज हम पढ़ने जा रहे हैं और आप सब का योगा जोतिस हब यूटूब चैनल में स्वागत है और आज का जो हमारा विशे है वह पंच कोश के बारे में समझना जानना और वह कहां कहां से लिया गया है उसके बारे में पूर्ण ते हम समझेंगे सबसे पहले आज का जो प्रशन है वह यही है पंच कोशों का वर्णन किस उपनिशिद में प्राप्त होता है याद रखना है तेट्री उपनिशिद में प्राप्त होता है दूसरी बात पंच कोशों के नाम क्या है करम से इनके नाम आपने कंठस्त कर लेने हैं अनमयकोश, प्रानमयकोश, मनोमयकोश, विज्यानमयकोश और आनंदमयकोश ये पांच प्रकार के कोश हैं इनको याद रख शरीर इन तीन शरीरों में विभाजन करने के बाद स्थूल शरीर में कौन सा कोश आता है एक आता है अनमय कोश और शुक्षम शरीर के अंदर आपका प्रानमय कोश मनमय कोश और विज्ञानमय कोश ये सब आपके सुक्षम शरीर में आएंगे और कारण शरीर जो है वो आपक और करके शुक्षम शिर्ट के साथ कार्ण शिर्ट के साथ वो दूसरे लूख के जब जाता है तो वह start कारण श्रीर ही है जिस के साथ हमारे संसकार सब यह जाते हैं और अगला प्रशन जlarda मैं यह तो है इस किस कोroffen का वरनन किया गया है ध्यान रखना है तेतरी उपनिशत जो है ये कृष्ण यजुवेद से समदित रही है चलिए आगे ही आया प्रश्णिये ये अनुवाक की बात कर कर रहें तो द्वित्टी अनुवाक से समदित है इसको अभी संजहेंगे आगे आने वाले में क्योंकि इसमें कितनी अध्याई हैं उनको कि नाम से जाना गया है और उनमें कितने अनुवाक हैं और फिर ये बात समझ में आ जाएगी ये द्वित्य कितनी अनुवाक से समदुध है अब अगला जो प्रशन है वंग्रते थ्री उपनिशद के किस वेदी की साखा से समबंदित है तो यह थ्री 저 उपनिशिद जो है क्रिशन ये जुरिवेद की तेत्रिय साखा से संबंदित है इसको भी आप याद रखिएगा और अगला प्रशन ये हैं तेत्रिय उपनिशिद में कितने अध्याई हैं यानि करम से उनके नाम लिखने आपको करम से कम ये अध्याईउं के नाम याद रखन हैं अध्यायों के संख्या कितनी हैं तीन है और पहला है शिक्षावली ब्रहांदवली और भृगू वल्ली ये तीन अध्याय stinkser के अंदर ही पूरा टैत्रीउपणिश्यद समाया हुआ है और है अगला जो प्रशन पर दहले हमने जाना क्रिशन ये ज्रुवेद की मिन ठीट्रिय साख्य से यह त्यृत ठीट्रिय यृपणिशद लिया गया है और पर इसमने खंड एधे बहुर्टि तैत्रिय उपनिशद की ख्रमश है पहले शिक्षावल्ली जो हमने देखा ब्रमानंदवल्ली भ्रिगुवल्ली इनमें कितने कितने अनुवाक है आप देखिए पहला है शिक्षावल्ली जिसमें बारा अनुवाक है फिर आपका ब्रमानंदवल्ली जिसमें नो अनुवाक है और भ्रिगु वल्ली जिसमें दस अनुवाक है इस तरह से इनकी आपने संख्या याद रखनी है और अगला जो प्रशन ये है तैत्रिय उपनिशदी की प्रमुक शुक्तियां कौन कौन सी है नाम लिखना है ये शुक्तियां हम कई बार कहीं देखने को मिलती है पढ़ने को मि लिखी रहती है जिसमें हम लिख पढ़ते हैं अन्नम ब्रह्मवई रसोवई सह अन्नम ने निंद्यात अनकी निंदा नहीं करना सत्यम वद धर्मम्चर स्वाध्यायात माप्रमदह मात्री देवो भवे पित्री देवो भवे आचारी देवो भवे अतिथी देवो भवे इस सब की सब कहा हैं तेत्रिय उपनिशद की प्रशिद सुक्तियां हैं ये और तेत्रिय उपनिशद की जो प्रथम वल्ली है शिक्षा वल्ली उसमें ये सब आती हैं और क्योंकि उसमें शिक्षाएं हैं कैसे आपको आचरन विवहार के बारे में पूरा उसमें विवरन दिया ग शुक्षम शुरीर को कितने प्रकार का माना गया है यह थोड़ा अलग से प्रशन बना इसमें भी तीन भाग हैं स्थूल भाग हमने पहले जाना शुक्षम शुरीर और कारण शुरी तीन शुरीर हमारे स्थूल शरीर जो है इसमें जिसे हम पार्थिव शरीर कहते हैं स्थूल शरीर को किस नाम से जानते हैं पार्थिव शरीर जो आपका पंच महबूतों से जो बना हुआ है निर्मित है वे हमारा स्थूल शरीर होता है शुक्षम श्रीर पूछे आप से शुक्षम श्रीर किसे कहते हैं इसमें हमारा प्रान है मन है बुद्धी है इनका समावेश रेता है यानि पहला श्थूल श्रीर अनमय कोश से समंदित हुआ शुक्षम श्रीर जो है आपका प्रानमय, मनोमय और विज्ञानमय कोश से जुड़ा हुआ शुक्षम श्रीर और कारण श्रीर किसे है इसमें केवल और केवल आनंदमय कोश विद्यमान है इसमें आनंद का समावेश ह होता है अब यह बहुत अच्य से सको समा वेश होता है महरषी पतंजली ने तीनों श्रीर में किस तरह से समाहिध किया है अब पतंजल योग शुत्र में महरषी पंजली के उनसार पंच कोशों को कैसे समाहित किया है उसको आप एक बार देखिए पहला जो हमारा है अनमे कोश जिसे हमने भी जाना पार्थिव शरीर जिसे कहा फीजिकल बोडी ये जो है ये आपका अनमे कोश होता है दूसरा जो प्रानमे कोश है ये प्रान शरीर कहलाता ह इसे हम एथिक बोडी जो कहते हैं मनों में कोश या मानसिक शरीर मानसिक शरीर के तुम्हारी मेंटल बोडी मानसिक अवस्था तुम्हारा ठीक नहीं है मनों में कोश आपका स्वस्त नहीं होगा विज्ञान में कोश क्या है बुद्धी शरीर जिसे हम बुद्धी शरीर कहते ह intellectual body और आनंद में कोश क्या है आनंद आत्मा casual जो बोडी आपकी है इसमें हम केवल और केवल अपने आप में आनंद में रहते हैं स्वरूप में स्थित रहते हैं इस तरह से पांच कोशों को पातंजल की अनुसार विभाजित किया गया है अब हम जानेंगे प्रते कोश की विस स्थार से उसका स्वरूप क्या है कैसे कैसे वो पूरे कोश को हम समझते हैं जानते हैं तो इसको अच्छे समझिए अन्मय कोश जो अन्से निर्मित जो कोश होता है उसे अन्मय कोश केते हैं और अन्मय कोश में पार्थिव श्रीर यानि पंच महाबूतों से जो बना हुआ शरीर है वो आता है अब ये पांच भोतिक स्थूल शरीर का प्रथम भाग होता है क्या है ये हमारे शरीर के सरणरचला का सबसे पहला जो पड़ाव जो दिखाई दे रहा है स्थूल शरीर वह आपका अनमे कोशी है और जिसमें क्या-क्या समाहित है वे पंच करमेंद्रियां इसमें आती हैं जिसमें पंच करमेंद्रियां कौन सी है मुख है पाणी जिसे हम हाथ कहते हैं पाद यानि पाओ उपस्त मुत्रेंद्रिया यह उपस्त जो है कई बार हम पर कन्फ्यूज होता है लोगों को इसको हम गुदा समझ लेते हैं यह गुदा नहीं है यह मुत्रेंद हैं और पंच ग्यान इंद्रियां जिसमें आपका कान है आंख है तवचा है जीवभा है नांख है ये paiंच प्रकार mejorar की ग्यान इंद्रिय को आपको ग्यान इन सेंस ओर्गन समारे ही है और इसनी के साथ साथ और भी है जो अन Me ko Bren मे आते हैं वा हैं this के साथ ही पाचन संस्थान यानि पूरा सिस्टम आपके जिसमें आपका डाइजू सिस्टम आ गया अस्ति संस्थान आएगा रुदिर संस्थान मज्जा संस्थान श्वशन संस्थान और उत्सरजन संस्थान आदी यानि ये के नो के नो जो हमारे सिस्टम है सब इसमें आएं प्रित्वी का आश्रे लेकर रहने वाले सभी प्राणी अन्स से उत्पन होते हैं यह बात स्पस्ड है जो भी प्रित्वी पर जो भी चरा चर जो भी आपको दिखाई देता है जो इससे आश्रित होकर के जीवित है वो सबी के सब अन में कोश्ट से निर्मित होंगे प्रानी अन से जीवित रहते हैं और अन में ही विलीन हो जाता है अन को सर्व ओश्द के रूप में कहा गया है आपने देखा बहुत सारे जीव जन्तु एसे चोपाई एसे छोट-छोटे जीव कीट पतंगों को देखते हैं अन से उत्पन होते हैं यानि प्रित्वी से उत्पन होते हैं और उसी में ही समाहित होकर मिट्टी में मिल जाते हैं फिर समय आते हैं रितु आती है वही कीट पतंगे दुबारा से निर्मित होके दुब परसपर समवाद है ब्रिगु इसमें पुत्र है वरुन उसके पिता है वरुन अपने पुत्र ब्रिगु जब ब्रिगु अपने पिता के पास जाता है और जाकर कहता है कि मुझे बताईए स्रिष्टी कैसे बनी क्या है सब कुछ तब वो अन वरुन उनके पिता जो रिशी वर वो अपने पुत्र ब्रिगु को कहते हैं जाकर के तप कर ये क्या करें तप करें तप करने के बाद उसने क्या क्या पाया वो सब आपके सामने इस तरह से वो पहले स्थूल जो दिखता है आंखों को उसको देखता है फिर उसके बाद वो और उसमें गहराई से जाता है तो उस स्वस्थ कैसा कैसे बनाया जाए अब प्रशन यह है अन्मे कोश्थ तो हमें पता चल गया कि अन्मे कोश्थ है इसमें यह सब कर्मिंद्रियां ग्यानिंद्रियां पंच माभूत यह सारे सिस्टम सब आते हैं इससे अन्मे कोश्थ बनता है और अब अन्मे कोश्थ आपका द्यान रखना है आहार और विहार आपने सुद आहार लीजिये आपकी दिन चरिया समय टू समय आपका ध्यान रखिये यह आपका एक time table जो हम कहते हैं खाने पीने सोने उठने का जागने का जो समय का आहार विहार जो है वो एक स्वस्थ होनी चाहिए जिससे यह सारा का सारा स्वस्थ बन जाता है नमेकोश अगला प्रशन ये है पंच बोतिक स्थूल शरीर में पंच महाम भूत कौन कौन से हैं ये सामानेत है के जियार्थियों को जब तो पूछा जाता है ये ही कंटस्त नहीं कर पाते हैं पंच महाम भूत क्या है यो फाइव अलिमेंट जिससे पूरा सृष्टि बना है और जिससे हमारा श्रीर बना है यह पंच महाबूत का सबसे पहला जो है आकाश जिसे कुछ दर्शनों में आकास तत्व को नहीं मानते हना आकास पहला आकास से वाईू निकला वाईू से अगनी अगणी से जल जल से पृत्विए पांच प्रकार के जो यह तत्व के नाम से ज है यह आप से पूछ लिया जाता है ध्यान रखना है रिशी वरुन कौन है पिता है किस पुत्र भ्रिगू यानि शिश्य के रूप में वो अपने पिता के पास जाते हैं और जाकर के अपने इच्छा अपने जिग्या सा विक्त करते हैं कि यह सब क्या है उसको जानने की यहां प्रान को लिए गया है यह प्रान जो है आपका आयू का बोध्दक हो गया आयू यानि आपकी जब तक शिर्मी प्रान तब तक वेक्ति जिवित है तो इसी के साथ जो जब से है तब से कालकरम के उनसर उसको आयू की संग्या दी गई है बुद्धी के कोश में के कोश में को कहा जाता है बुद्धी की कोश को विज्ञान में कोश अगला ही प्रशन है ये तुवी सारी की सारी बात आपके पूरी अनमे कोश से समझेंगे जब ये कोश समझ में आ जाते हैं तो कोशों के बाद हमें ये निर्ने लेना बड़ा सरल हो जाता है कि किस वेक्ट उपचार करना चाहिए और रोग कहां तक पहुंच गया है और किस किस शरीड में अभी तक वहां है और उसके लिए क्या उपचार करना है यह हम बहुत अच्छे से यह डायगनोसिस कर पाते हैं यदि हम पंच कोशों के बारे में जानते हैं आदिज व्यादि जो पहले वाली वीडियो में आपको पहुंच आया उसमें हमने जाना यह सब विभाजन करना एक योग प्रशिक्षक के लिए योग चिकित्सक के लिए बहुत जिरूरी है प्रान में कोश में स्थूल प्रान प्रान में कोश में क्या है प्रान में कोश में स्थूल प्रान और शुक्षम प प्रांट दिया एक तो थूल प्रान एक है शुक्षम प्रान इसको याद रखना है जिनके द्वारां संपूर्ण श्रीर का वेपार चलता है जो भी हाथ की मुवमेंट है आंखों की पलकना है मुझ से अवानी का बोलना है इस सारा का जो क्रिया कलाप होता है हमारे श्रीर की अंग इंद्रियों से वो सब प्रान के अधीन है श्वास लेने से पूरक होता है स्वास रोकने को हम कुम्बक कहते हैं स्वास छोड़ने को हम क्या कहते हैं रेचक कहते हैं अन्मय शरीर के अंदर प्रान मय आत्मा है पूरे अन्मय शरीर के अंदर कौन विराजता है प्रान मय आत्मा है प्रान ही आत्मा का शिर कहा प्रान को क्या संग्यादी है शिर की और वायान दाइना पक्ष है और अपान बाया पक्ष है यानि पूरे पंच कोशों को इसमें एक पक्षी के साथ कलपना की गई है पक्षी का जैसे शिर है उसका दाया बाया पंख है उसका मद्दे भ से वाप को चाहिएंगे आपको सिर्फफ इतना जानना है प्राण में कोश में दो प्रकार के कोश मुख्यता है कि तोलप्रान है और एक शुक्षम परान है इन दोनों क भी समझेंगे कि और क्राण के अंदर क्या है वो आप ध्यान रखना है इसमें देखता हूँ इसमें वह प्रशन में नहीं है तो मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में बता देता हूँ स्थूल प्रान के बारे में स्थूल जो प्रान है उपंच महा प्रान है जिसमें प्रान, अपान, व्यान, उदान, समान ये पांच महा प्रान है जो हमारे श्रीर में अललग विभागों में विभाजित है प्रान आपका हरिदे से लेके मुख तक आता है यह आपका प्रान है और प्रान अपान जो है आपका मुला आपके नाभी से नीचे का जो भाग है जिसे हम अपान वायू कहते हैं जो बाहर फैंकने का कारिये को देखता है स्रीर की गंदगी निसकाशन करता है और ऐसे ही आपका प्रान के अपान फिर व्यान है व्यान पूरे स्रीर के अंदर जो भी blood circulation होता है पूरे श्रीर में व्याप्त रेता है ऐसे उदान है उदान आपके कंट स्थान से होता है शिर्टक रेता है जिससे आपकी धड़ बिलकुर सिधी रेती है गर्दन सिधी रेती है या आपके चेहरे पर जो तेज आता है ये सब उदान वायू क की देन है और समान वायू जो नाभी के बीच में रहता है जो पाचन क्रिया को देखता है इस तरह से पांच स्थूल प्राण हैं और ऐसे ही पांच आपके सुक्षम प्राण होते हैं जिसे हम नाग कुर्म कृकर देवदत धननजे के नाम से जानते हैं नाग आपकी पलकों को जपकाता है कुर्म आपको श्रीर के अंदर एक जो आप लेते हैं कुर्म जिसमें हम कहते हैं श्वास की गति है हिच की बगरा इसको देखना आपका करिकर भूख प्यास को नियंत्रित करना है देवदत आपका अंगडाई जमाई बगरा लेते हैं धनंजे ऐसे आपका पूरे श्रीर के अंदर जो एक सुगंद का वातावर्ण जो रहता है मृत्व के बाद आपके श्रीर में जो तेज रहता है वो धनंजे का रहता है प्रान रहता है जो अ अभी हम मनों में कोश की बात करते हैं मनों में कोश किसे कहते हैं मनों में कोश में मन के व्यापार मनों में कोश में क्या मन के व्यापार संकल्प जुड़ा रहता है और विकल्प क्या होता है कि मन में एक तो संकल्प होता है विकल्प होता है विचार मनों व्यापार आदिका स मावेस होता है प्रानों का संचालक होने से मन को प्रान की आत्मा कहा गया प्रान से भी सुक्षम कोन है मन हुआ मन के प्रानों की आत्मा है और ज्यान की अभिवेक्ति मन से ही होती है क्यों ज्यान की अभिवेक्ति भी किस से होती है मन से ही होती है मनों में कोश का आपने ध्या होता है भाई ये वानी से ऐसा नहीं है आपके अनमे कोश्ट स्थूल स्रीर से कुछ बोल दिया ऐसा नहीं इसलिए पानी घ्रहन संसकार है जो मंदिर में जाकर कि आपको उसको पानी हाथ में दिलवा करके संकल्प करवाया जाता है क्योंकि ये प्रान में से भी सुक्षम है अ बुद्धी तत्व कारिये करता है विज्ञान में कोश्ट में कौन कारिये करता है बुद्धी तत्व अच्छे बुरे विचार के उनसार बुद्धी कारी करने की आग्या देती है और उसमें मोध प्रमोध आनंद जो करम से दाया बाया श्रीर का बीच का भाग होता है अब इसलिए बुद्धी ही निरने ले पाती है कि ये अच्छा है ये बुरा है ये विवेक किसमे होता है बुद्धी में इसलिए बुद्धी मन से भी स्रेष्ट है मन जो है ये संकल्प विकल्प में विचार करने में लगा रहता है ये द्वन्दूब की स्थित्वी में आ सकता है प्रंतु बुद्धी जो है ये उसको स्थाई निरने देने में साहिता प्रदान करता है इसलिए बुद्धी मन से भी सुक्षम हुई अगला जो प्रशन है कि आनन्द में कोश जो पांच्वा कोश अंतिम कोश है आनन्द में कोश जो कारण शरीर का कारण है जो उसका वहक है वो आनन्द में कोश है आनन्द में कोश ये अपनी स्वय आनन्द अपने ही स्वय आनन्द निरा में अवस्था है जिसमें कोई आकृत और किसी में लिप्त नहीं रहता निरा मैय अवस्ता है स्वयानंद स्वरूप्वभण आदी अंत ही और चित्स का साक्षि होता है यह स्वयम क्योंकि आत्मदर्शन हो जाते हैं इस अवस्था में और möglichst बुख्ष वस्ता कहलाती है कोई बंदन नहीं है और इसकी योग का उदेश्य है और इसी की प्राप्ति एक मात्र योग का उदेश्य है मॉक्ष यहनी समाधी के वल्ले की प्राप्ति करना वह आनंदमें लिग से अध ему क aware also okay हो जाती है इसलिए जो ये भिघू की रूप में अपने पिता के पास गया उसको पता चल गया और फिर अंतिमे सामबेद के उदगारों को गुम गुम के गया करता है और उनको बन्दन सिवर मुक तहता है निरलिप तहता है अगला ही प्रश्टनिया आपने समझना है पंच करमिंद्रियों के नाम जो मैंने वहाँ पर पहले बताया है ये मुख पाणी, हाथ पाओ, उपस्त जो गुदा है पंच करमेंद्रियां हैं कईबार प्रिक्षाओं में पंच करमेंद्रिया arguably नाम पूछ ली जाते हैं पंच करमेंद्रियां में एक नामा लिजी्ट यह कान यहां डाल दिया जाता है तो कन्फ्यूज निना कान, आंख, तवचा, जीवा, ना कि ये सब पंच ग्यानिंद्रियां हैं जो आपको ग्यान करवाती है और अगला प्रशन आता है सब तधात्वें कौन सी हैं तो इनको क्रम से याद रखिए तेत्री उपनिशन में ब्रह्मा से स्रिष्टी उत्पत्ति का भी क्रम पूछा जाता है ये स्रिष्टी क्रम किस परकार से हुई तो ये तेत्री उपनिशन में पता चलता है यानि पुर्श जो है कैसे पैदा हो गया डारिक्ट तो कहा गया उसमें ब्रह्मा सबसे पहले उत्पन हुए ब्रह्मा ने आकाश पैदा किया आकाश से गर्ष्कि उत्पत्ति वुई ये बाध्यान रखना है ये एक श्रिष्टी क्रम है श्रिष्टी उत्पत्ति कैसे हुई तेत्री उपनिशद के उनसार तो आपने एक्रम को भी याद रखिए ये हुआ आपका डेड़ी वप्रसनों तक का जो प्रसन संग्रह हमारा भाग आज ह आमने चार पढ़ा तो इसी को आपने कंठस्ट करिए याद कीजिए और इसे के साथ सब का बहुत-बहुत धन्यवाद